हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका हमारे Quick Study channel पर, जिसमें हम आपके लिए लेकर के आए हैं राजस्थान जीके और जनरल साइंस की टॉप क्वेश्चन सीरीज। स्टूडेंट, ये टॉप क्वेश्चन सीरीज आपके एग्जाम लेवल को ध्यान में रखकर बनाई गई है। साथ ही साथ इस टॉप क्वेश्चन सीरीज से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आने की संभावना ज़्यादा रहने वाली है। तो स्टूडेंट, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन आसानी से मिल जाए। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। अगर आप हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करते हैं तो इससे हमारा भी मनोबल बढ़ेगा, जिससे हम आपके लिए ऐसे ही टॉप क्वेश्चन सीरीज लेकर आते रहेंगे। तो स्टूडेंट, आज हम बात करने वाले हैं राजस्थान जीके के टॉपिक, जो हमारा टॉपिक है राजस्थान की प्रशासनिक व्यवस्था में राज्यपाल टॉपिक के बारे में। तो मैं आपको बता दूं, क्वेश्चंस के माध्यम से आज हम राज्यपाल के बारे में संपूर्ण जानकारी देंगे। इसमें हम बात करेंगे राज्यपाल की नियुक्ति के लिए क्या क्या आवश्यक है, राज्यपाल की नियुक्ति कैसे होती है, राज्यपाल के अनुच्छेद कौन कौन से हैं, राज्यपाल के कार्य कौन कौन से हैं, इन सभी के बारे में क्वेश्चंस के माध्यम से संपूर्ण राज्यपाल टॉपिक को कवर करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो आज का हमारा जो राज्यपाल टॉपिक है उसका फर्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद उपबंध करता है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल होगा? हमें ये बताना है कि वो कौन सा अनुच्छेद है जिसमें ये लिखा हुआ है कि प्रत्येक राज्य का एक राज्यपाल होगा। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए अनुच्छेद 154, ऑप्शन बी अनुच्छेद 155, ऑप्शन सी अनुच्छेद 153, ऑप्शन डी अनुच्छेद 164। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में सही आंसर होने वाला है ऑप्शन सी अनुच्छेद 153, जो कि उपबंध करता है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल होगा। चलते हैं आज के हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 2 में दे रखा है कि सुमेलित कीजिए। हमें सुमेलित करना है। हमारे सामने एक तरफ दे रखे हैं राष्ट्रपति शासन और दूसरी तरफ है राज्यपाल, यानी कि हमें यह बताना है कि जब राष्ट्रपति शासन लागू हुआ उस समय राज्यपाल कौन था। तो हमारा फर्स्ट है, पहली बार जब राष्ट्रपति शासन लागू हुआ तो 13 मार्च 1967 को हुआ, उस समय वेदपाल त्यागी राज्यपाल थे। दूसरी बार 29 अप्रैल 1977 को जब लागू हुआ तब रघुकुल तिलक राज्यपाल थे। तीसरी बार 16 फरवरी 1980 को राष्ट्रपति शासन लागू हुआ, उस टाइम डॉक्टर संपूर्णानंद सिंह राज्यपाल थे। और चौथी बार जब राष्ट्रपति शासन लागू हुआ तब 15 दिसंबर 1992 को एम चन्ना रेड्डी राज्यपाल थे। तो हमें ये चेक करना है, इसमें सुमेलित, हमें इन चारों में से ये देखना है कि सही ऑप्शन कौन सा है। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए है 3124, ऑप्शन बी है 3142, ऑप्शन सी है 1342, ऑप्शन डी है 1243। क्वेश्चन नंबर 2 का सही आंसर होने वाला है, क्वेश्चन नंबर 2 का सही आंसर है ऑप्शन ए 3124। मैं आपको इनका मिलान करके बता देता हूं ताकि आपको आसानी से समझने में। तो हमारा फर्स्ट जो पहली बार जब राष्ट्रपति शासन लागू हुआ 13 मार्च 1967 को, उस समय डॉक्टर संपूर्णानंद सिंह जो कि राज्यपाल थे। दूसरी बार जब 29 अप्रैल 1977 को राष्ट्रपति शासन लागू हुआ तब वेदपाल त्यागी राज्यपाल थे। तीसरी बार जब 16 फरवरी 1980 को राष्ट्रपति शासन लागू हुआ तब रघुकुल तिलक राज्यपाल थे। और चौथी बार जब 15 दिसंबर 1992 को राष्ट्रपति शासन लागू हुआ तब एम चिन्ना रेड्डी राज्यपाल थे। चलते हैं आज के हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 3। एक राज्य के राज्यपाल के संदर्भ में निम्न कथनों में से सही है। जो नीचे कथन दिए गए उनमें से कौन सा कथन सही है? तो हमारे ऑप्शन है, ऑप्शन ए राज्य की कार्यपालिका शक्तियाँ इसमें निहित होती है, किसके अंदर? राज्यपाल के अंदर। ऑप्शन बी है इनकी उम्र 35 वर्ष पूर्ण होनी चाहिए। ऑप्शन सी है वे अपने पद पर राष्ट्रपति की मर्जी से ही बने रहते हैं। ऑप्शन 4 है राज्यपाल उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायमूर्ति या उसकी अनुपस्थिति में ज्येष्ठतम न्यायाधीश के समक्ष शपथ या प्रतिज्ञान करेगा। 5 नंबर है भारत के संविधान में राज्यपाल को उसके पद से हटाने में संबंधित किसी प्रक्रिया का निर्धारण नहीं किया गया। तो स्टूडेंट ये थे हमारे कूट। अब हमें ये देखना है इन कूटों में से कौन सा ऑप्शन सही है। तो हमारे ऑप्शन है, ऑप्शन ए है 1, 2 और 3, ऑप्शन बी है 2, 3 व 4, ऑप्शन सी है 1, 2, 3, 4, ऑप्शन डी है 1, 2, 3, 4 और 5। क्वेश्चन नंबर 3 का सही आंसर होने वाला है ऑप्शन डी। इसका मतलब ये है कि जो राज्यपाल के बारे में ऊपर जो कथन दिए गए हैं वो सारे सही है। तो चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4। निम्न पर विचार कीजिए और नीचे दिए गए कूटों के आधार पर सही उत्तर का चयन कीजिए। तो हमारे ऑप्शन है, हमारे कूट है फर्स्ट, राज्यपाल अपना पद ग्रहण करने से पूर्व शपथ लेगा या प्रतिज्ञान करेगा। सेकंड कूट है शपथ या प्रतिज्ञान का प्रारूप भारतीय संविधान की तीसरी अनुसूची व अनुच्छेद 159 में वर्णित है। थर्ड कूट है राज्यपाल को संबंधित राज्य के उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश या उसकी अनुपस्थिति में वरिष्ठतम न्यायाधीश पद की शपथ दिलाता है। फोर्थ कूट है राज्यपाल की बर्खास्तगी के कारण संविधान में उल्लेखित है।
हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए 1 2 3, ऑप्शन बी है 1 3 व 4, ऑप्शन सी है 1 2 व 4, ऑप्शन डी है 3 व 4। क्वेश्चन नंबर 4 में सही आंसर होने वाला है ऑप्शन ए 1 2 व 3 कूट, जो कि राज्यपाल के बारे में सही है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 5, राजस्थान राज्य का राज्यपाल अपना त्यागपत्र किसे संबोधित करता है? क्वेश्चन नंबर 5 में हमसे पूछा गया है कि जो राजस्थान का राज्यपाल वह अपना त्यागपत्र किसे देता है या संबोधित करता है। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए भारत के राष्ट्रपति को, ऑप्शन बी राज्य के मुख्यमंत्री को, ऑप्शन सी उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को, ऑप्शन डी है संघ के गृह मंत्री को। क्वेश्चन नंबर 5 में सही आंसर है ऑप्शन ए भारत के राष्ट्रपति को संबोधित करता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 7, राज्यपाल पद पर नियुक्त होने के लिए योग्यता किस अनुच्छेद में दी गई है? यानी कि जो राज्यपाल की योग्यता है वे कौन से अनुच्छेद में है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए अनुच्छेद 153, ऑप्शन बी अनुच्छेद 159, ऑप्शन सी अनुच्छेद 161, ऑप्शन डी अनुच्छेद 157। क्वेश्चन नंबर 6 में सही आंसर है ऑप्शन डी अनुच्छेद 157 के अंदर राज्यपाल पद पर नियुक्त होने के लिए योग्यताएं दी गई है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 7, राज्यपाल द्वारा जारी अध्यादेश को राज्य विधानमंडल का सत्र प्रारंभ होने के कितने समय तक विधानमंडल में रखा जाना अनिवार्य है, अन्यथा वह यह क्या हो जाएगा, निष्प्रभावी हो जाएगा। तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए 6 सप्ताह, ऑप्शन बी 1 महीना, ऑप्शन सी 1 सप्ताह, ऑप्शन डी 6 महीना। क्वेश्चन नंबर 7 का सही आंसर है ऑप्शन ए 6 सप्ताह के अंदर उसे विधानमंडल में रखा जाना अनिवार्य है, नहीं तो वह स्वतः ही निष्प्रभावी हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 8, राजस्थान के राज प्रमुख के स्थान पर राज्यपाल पद कब सर्जित किया गया? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए 30 मार्च 1949, ऑप्शन बी 1 नवंबर 1956, ऑप्शन सी 31 अक्टूबर 1956, ऑप्शन डी 15 अगस्त 1947। क्वेश्चन नंबर 8 में सही आंसर है ऑप्शन बी 1 नवंबर 1956 को राजस्थान के राज प्रमुख स्थान पर राज्यपाल पद सर्जित किया गया, यानी कि बनाया गया, या उसका नाम राज प्रमुख का नाम बदलकर क्या रख दिया गया, राज्यपाल रख दिया गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 9, निम्न में से कौन महिला राजस्थान की राज्यपाल रही है? तो हमारे ऑप्शन है option A Shrimati Margaret Alva, option B Shrimati Pratibha Patil, option C Shrimati Prabha Rao, option D उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 9 में सही आंसर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। उपरोक्त सभी का मतलब है श्रीमती मार्गरेट अल्वा भी राज्यपाल रही है, श्रीमती प्रतिभा पाटिल भी राज्यपाल रही है और श्रीमती प्रभा राव भी राज्यपाल रही है। किसकी? राजस्थान राज्य की। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।
राज्य के पहले राज्यपाल जिनका पद पर रहते हुए देहांत हो गया था। तो हमारे ऑप्शन है option A Darbara Singh, option B Nirmal Chand Jain, option C S K Singh, option D Shrimati Prabha Rao. Question number 10 का सही आंसर है ऑप्शन ए दरबारा सिंह, जिनका पद पर रहते हुए निधन हो गया था। ये निधन होने वाले राज्यपाल फर्स्ट राज्यपाल थे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 11। 30 मार्च 1949 को राज्य के पहले व एकमात्र राज प्रमुख किसे बनाया गया? तो हमारे ऑप्शन है option A Sardar Gurmukh Nihal Singh, option B Maharaja Sawai Man Singh द्वितीय, option C Tikaram Paliwal, option D Maharana Bhupal Singh. Question number 11 का सही आंसर है ऑप्शन बी महाराजा सवाई मान सिंह द्वितीय को 30 मार्च 1949 को राज्य के पहले एकमात्र राज प्रमुख बनाया गया था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12। सुमेलित करना है अनुच्छेद 153 राज्यपाल का कार्यकारी अधिकारी, अनुच्छेद 154 राज्यपाल का कार्यकाल, अनुच्छेद 155 राज्यपाल की नियुक्ति, अनुच्छेद 156 राज्यपाल का पद। हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए 4 1 3 व 2, ऑप्शन बी 4 3 2 व 1, ऑप्शन सी 1 2 3 व 4, ऑप्शन डी 4 2 3 व 1। इसका सही आंसर होने वाला है क्वेश्चन नंबर 12 का सही आंसर है ऑप्शन ए 4 1 3 व 2। मैं आपको बता देता हूँ इसमें अनुच्छेद 153 जो कि राज्यपाल पद से संबंधित है, अनुच्छेद 154 जो कि राज्यपाल की कार्यकारी अधिकारी से संबंधित है, अनुच्छेद 153 जो कि राज्यपाल अनुच्छेद 155 जो कि राज्यपाल की नियुक्ति से संबंधित है और अनुच्छेद 156 जो कि राज्यपाल का कार्यकाल दिया गया है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 13। राज्य के प्रशासन व विधान के प्रस्तावों से संबंधित मामलों में कौन मुख्यमंत्री से सूचना प्राप्त कर सकता है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए राष्ट्रपति, ऑप्शन बी प्रधानमंत्री, ऑप्शन सी राज्यपाल, ऑप्शन डी है विधानसभा। क्वेश्चन नंबर 13 में सही आंसर है ऑप्शन सी राज्यपाल। राज्यपाल जो कि राज्य के प्रशासन व विधान प्रस्तावों से संबंधित मामलों में मुख्यमंत्री से क्या कर सकता है? सूचना प्राप्त कर सकता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14। किसे अपने स्वविवेकानुसार कार्य करने की शक्ति प्राप्त है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए महान्यायवादी को, ऑप्शन बी उपराष्ट्रपति को, ऑप्शन सी प्रधानमंत्री को, ऑप्शन डी है राज्यपाल को। क्वेश्चन नंबर 14 में सही आंसर है ऑप्शन डी राज्यपाल को अपने स्वविवेकानुसार कार्य करने की शक्ति प्राप्त है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15। राज्यपाल का सामान्य कार्यकाल कितना होता है?
क्वेश्चन नंबर 15 का हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए 2 वर्ष, ऑप्शन बी 3 वर्ष, ऑप्शन सी 5 वर्ष, ऑप्शन डी 6 वर्ष। क्वेश्चन नंबर 15 का सही आंसर है ऑप्शन सी 5 वर्ष सामान्य कार्यकाल होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16, निम्न में से कौन सा अधिकार राज्यपाल को प्राप्त नहीं है? हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए मुख्यमंत्री की नियुक्ति, ऑप्शन बी मुख्यमंत्री की सलाह से अन्य मंत्रियों की नियुक्ति, ऑप्शन सी है राज्य की कार्यपालिका शक्ति सीमा में किसी भी दोष सिद्ध व्यक्ति के दंड को क्षमा करना, ऑप्शन डी है उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति। देखते हैं क्वेश्चन नंबर 16 में कौन सा ऑप्शन सही होने वाला है। क्वेश्चन नंबर 16 में सही आंसर है ऑप्शन डी उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति का अधिकार राज्यपाल को प्राप्त नहीं है। मैं आपको बता दूं इसका अधिकार राष्ट्रपति को प्राप्त होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17, राज्यपाल की पदावधि के संबंध में कौन सा कथन त्रुटिपूर्ण है यानी कि गलत है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए उसे महाभियोग द्वारा पदच्युत किया जा सकता है, ऑप्शन बी वह राष्ट्रपति प्रसाद पर्यंत अपने पद पर बना रहता है, ऑप्शन सी अपने उत्तराधिकारी के पद धारण तक अपने पद पर बना रहता है, ऑप्शन डी उनका कार्यकाल 5 वर्ष होता है। क्वेश्चन नंबर 17 में सही आंसर है ऑप्शन ए उसे महाभियोग द्वारा पदच्युत किया जा सकता है। यह त्रुटिपूर्ण है यानी कि यह गलत है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, राज्य सरकार का कार्यकारी संवैधानिक प्रमुख कौन है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए मुख्यमंत्री, ऑप्शन बी राज्यपाल, ऑप्शन सी मुख्यमंत्री का सचिव, ऑप्शन डी मुख्य सचिव। क्वेश्चन नंबर 18 में सही आंसर है ऑप्शन बी राज्यपाल। राज्यपाल राज्य सरकार का कार्यकारी संवैधानिक प्रमुख होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, भारत के एक राज्य के राज्यपाल के संबंध में निम्न कथनों पर ध्यान दीजिए। उसे जन्म से राज्य का नागरिक होना चाहिए। ऑप्शन सेकंड है उसकी आयु कम से कम 35 वर्ष होनी चाहिए। थर्ड है लोकसभा और राज्यसभा का सदस्य होने की योग्यता होनी चाहिए। फोर है एक से अधिक राज्यों का राज्यपाल हो सकता है। देखते हैं इसके कूट कौन कौन से हैं। तो हमारे ऑप्शन ए 1 तथा 2 सही है, ऑप्शन बी है 1 2 3 सही है, ऑप्शन सी है 1 2 और 4 सही है, ऑप्शन डी है 2 तथा 4 सही है। क्वेश्चन नंबर 19 में सही ऑप्शन है ऑप्शन डी 2 व 4 सही है। मैं आपको बता देता हूँ 2 और 4 कथन कौन कौन से हैं। उसकी आयु कम से कम 35 वर्ष होनी चाहिए और वह एक से अधिक राज्यों का राज्यपाल हो सकता है। साथ ही साथ उसे जन्म से राज्य का नागरिक होना चाहिए, ये जरूरी नहीं है, वो बाद में भी नागरिक हो सकता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20, राज्यपाल के संदर्भ में निम्नलिखित पर विचार कीजिए और सत्य कथन का चयन कीजिए। हमारे ऑप्शन है, ऑप्शन ए राज्यपाल अपना पद ग्रहण करने से पूर्व शपथ या प्रतिज्ञान करेगा। ऑप्शन बी है राज्यपाल उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायमूर्ति या उसकी अनुपस्थिति में ज्येष्ठतम न्यायाधीशों के समक्ष शपथ या प्रतिज्ञान करेगा। ऑप्शन सी है शपथ या प्रतिज्ञान की प्रक्रिया भारतीय संविधान के अनुच्छेद 159 में उल्लेखित की गई है। ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 20 में सही आंसर है ऑप्शन डी यानी कि उपरोक्त सभी, यानी कि वह राज्यपाल अपना पद ग्रहण करने के से पूर्व शपथ या प्रतिज्ञान करेगा। राज्यपाल उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति या उसकी अनुपस्थिति में ज्येष्ठतम न्यायाधीशों के समक्ष शपथ या प्रतिज्ञान करेगा। शपथ या प्रतिज्ञान की प्रक्रिया भारतीय संविधान के अनुच्छेद 159 से उल्लेखित की गई है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21। किसी राज्य के गवर्नर्स के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। फर्स्ट है उसे राष्ट्रपति नियुक्त करता है। सेकंड है राष्ट्रपति की इच्छा पर यह पद पर रहता है। थर्ड है उससे राज्य की कार्यपालिका शक्ति निहित होती है। फोर है सामान्यतः ये 5 वर्ष तक पद पर रहते हैं। देखते हैं इनमें कौन कौन से कूट सही होने वाले हैं। तो हमारे कूट है, फर्स्ट है ए व 1 व 2, सेकंड है बी है 1 2 व 3, सी है 1 2 4 और डी है उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 21 में सही आंसर होने वाला है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी कथन सही है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22। किसी राज्य के राज्यपाल से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य नहीं है, यानी कि गलत कथन है। वह भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त होता है। ऑप्शन बी है वह 5 वर्ष तक पद पर रह सकता है। ऑप्शन सी है संबंधित राज्य की विधायिका जिस उसे पद से हटाए जाने के लिए प्रस्ताव पारित करती है तो वह पदमुक्त किया जा सकता है। ऑप्शन डी है वह एक से अधिक राज्यों का राज्यपाल हो सकता है। 22 नंबर के क्वेश्चन में सही आंसर है ऑप्शन सी, संबंधित राज्य की विधायिका उसे पद से हटाए जाने के प्रस्ताव पारित करती है वह पदमुक्त किया जा सकता है। यह राज्यपाल के बारे में कथन सत्य नहीं है, यानी कि यह कथन असत्य है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23। राज्यपाल किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए प्रधानमंत्री, ऑप्शन बी राष्ट्रपति, ऑप्शन सी विधानसभा, ऑप्शन डी है मुख्यमंत्री।
क्वेश्चन नंबर 23 में सही आंसर है ऑप्शन बी राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24, भारत के संविधान में निम्न में से किसके विरुद्ध अभियोग चलाने का प्रावधान नहीं है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए राष्ट्रपति के विरुद्ध, ऑप्शन बी राज्य के राज्यपाल के विरुद्ध, ऑप्शन सी भारत के मुख्य न्यायाधीश के विरुद्ध, ऑप्शन डी है भारत के उपराष्ट्रपति के विरुद्ध। क्वेश्चन नंबर 24 का सही आंसर है ऑप्शन बी राज्य के राज्यपाल के विरुद्ध अभियोग चलाने का कोई प्रावधान नहीं है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, राज्य के राज्यपाल जिन्हें बर्खास्त किया गया था। तो हमारे ऑप्शन है option A Sampurnanand, option B Raghukul Tilak, option C Sukhdev Prasad, option D Baliram Bhagat. Question number 25 में सही आंसर है ऑप्शन बी रघुकुल तिलक जिन्हें बर्खास्त किया गया था। तो स्टूडेंट, ये थे आज के हमारे राज्यपाल टॉपिक से टॉप क्वेश्चंस। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो फटाफट से Quick Study channel को कर लीजिए सब्सक्राइब। इस चैनल पर आपको जीके और जनरल साइंस की टॉप क्वेश्चन सीरीज देखने को मिलेगी, जिसके माध्यम से आप अपनी तैयारी का आकलन कर सकते हैं। तो student, thank you very much video देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपनी तैयारी करते रहिए और अपनी तैयारी का आकलन Quick Study channel के माध्यम से कर सकते हैं।